दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आयुर्वेद की काफ़ी गुणकारी और एक मानी जानी औषधि khadirarishta के बारे में। मेरे पास बैद्यनाथ कंपनी का ये khadirarishta है, आप चाहें तो किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं, जो भी आपको सही लगे। इस khadirarishta के बारे में आज आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है, यानी इसका डिटेल्स में रिव्यू करेंगे, इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, इसको यूज़ करने का यानी इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, क्या इसके आपको कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं या फिर नहीं, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है, इसका प्राइस क्या है, इसे कौन-कौन ले सकता है, सारी जानकारी आज इस वीडियो में दूंगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना, कहीं पर भी स्किप मत करना, तभी आपको हर एक बात की जानकारी प्राप्त होगी। मैं इस वीडियो को आगे बढ़ाऊं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलिए तो फिर शुरू करते हैं इसके प्राइस से। दोस्तों, इसका प्राइस जो है वो एक सौ सैंतालीस रुपये है, यानी वन फोर्टी सेवन रुपये, जो आपको चार सौ पचास एम एल के कांच के पैकिंग में मिलता है, जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और इसे आप किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर या फिर मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये वहाँ अवेलेबल नहीं होता है तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी ऑनलाइन खरीदने की लिंक दी हुई है अमेजॉन की, जिसे आप चेक कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई इसके प्राइस और पैकिंग की। अब बात करते हैं कि इस khadirarishta से आपको क्या-क्या फायदे देखने को मिलते हैं। दोस्तों, khadirarishta किसी भी प्रकार का charm rog यानी skin disease के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद दवा है। अगर आपको स्किन संबंधी समस्याएं जैसे दाद, खाज, खुजली, स्किन पर लाल चकत्ते जैसे पड़ना या फिर स्किन पर कील मुहासे, pimples, फोड़े फुंसी और ज़्यादातर लोगों को ये फोड़े फुंसी, pimples इस टाइप की समस्याएं जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती है और इसके कारण चेहरे पर दाग धब्बे जैसी समस्याएं भी हो जाती हैं। तो इन सभी समस्याओं में आपको khadirarishta का काफ़ी ज़बरदस्त फायदा जो है वो देखने को मिलता है। ये चर्म रोगों में यानी skin disease में काफ़ी बढ़िया असर दिखाती है और इसके साथ ही साथ ये skin allergy, सफ़ेद दाग, सोराइसिस और एक्जिमा जैसे रोगों में भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद दवा है। दोस्तों, इसके अलावा khadirarishta आपके खून को साफ करती है यानी ब्लड को purify करती है, जिससे आपकी स्किन पर एक नेचुरल चमक सी आती है और आप काफ़ी स्वस्थ रहते हैं। अगर बात करूं इसके और भी फायदों की तो ये पेट के कीड़ों को भी दूर करती है। इसके अलावा ये जॉन्डिस और अनीमिया यानी खून की कमी, खांसी, दमा, श्वास के रोग और गठिया, जोड़ों में दर्द और सूजन जैसे रोगों में भी काफ़ी लाभकारी दवा है। ये आपके खून को साफ करती है यानी ब्लड को purify करती है, जिससे आपके शरीर में जो भी हानिकारक विषैले पदार्थ होते हैं वो शरीर से बाहर निकल जाते हैं।
यानी ओवरऑल बात करूं इस khadirarishta की तो ये skin disease और रक्त विकारों के लिए काफ़ी बेहतरीन आयुर्वेदिक दवा है। अगर आपको स्किन संबंधित इस टाइप की समस्याएं हैं तो इसे आपको एक बार लेके जरूर देखना चाहिए। इसके आपको काफ़ी बढ़िया फायदे जो हैं वो देखने को मिलेंगे। दोस्तों, इसके आपको इसलिए इतने सारे फायदे मिल रहे हैं क्योंकि इसको बेहद बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर बनाया गया है। मैं आपको इसमें मिलाई गई कुछ जड़ी बूटियों के नाम बताना चाहूंगा, जैसे खदीर, देवदारू, दारू हल्दी, इलायची, तेज पत्ता, दालचीनी, त्रिफला यानी हरड़, बहेड़ा और आंवला, धाई के फूल, लौंग, शीतल चीनी आदि ऐसे और भी कई बेहतरीन जड़ी बूटियों से मिलाकर इसे बनाया जाता है, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहता है। तो फिर चलिए अब बात करते हैं कि इसे यूज़ कैसे करना है और कब करना है। दोस्तों, इसे आपको 15 से 30 एम एल बराबर मात्रा में पानी मिलाकर दिन में दो बार खाना खाने के बाद लेना है। यानी जैसे अगर आप khadirarishta 15 एम एल ले रहे हैं तो आपको इसमें 15 एम एल ही पानी मिलाकर लेना है और आप इसे खाना खाने के 20 या 25 मिनट बाद कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। दोस्तों, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। और अगर बात करें प्रेग्नेंट महिलाओं की तो प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना सही नहीं होता, तो प्रेग्नेंट महिलाएं इसका सेवन ना करें या फिर अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर से सलाह लें। और इसके साथ ही साथ जो डायबिटिक वाले रोगी हैं वे भी इसका सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो इसका आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन फिर भी इसको लेने के बाद अगर आपको कोई हेल्थ इशू लगता है तो आप इसे लेना बंद भी कर सकते हैं। हालांकि इसका आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, यहाँ मैं आपसे कहना चाहूँगा और आपको khadirarishta लेने के दौरान कुछ बातों का ध्यान भी रखना है, जैसे आपको खटाई, ज़्यादा मिर्च मसाला, गरम मसाला, जंक फूड, फास्ट फूड, बासी भोजन, इन चीज़ों से आपको परहेज करना है। सादा सिंपल भोजन करिए जिससे आप इस khadirarishta का और भी भरपूर फायदा ले पाएं। तो दोस्तों, ये थी इस khadirarishta के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अपना कीमती समय इस वीडियो को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।